हेलो एवरीवन, कैसे हैं? आपके एग्जाम के बहुत कम टाइम बचे हैं, है ना? अगर मैं बात करूँ तो थोड़ा बहुत आपको फोकस करना चाहिए सर, चाहे स्टूडेंट सेमेस्टर वन का हो, चाहे स्टूडेंट सेमेस्टर थ्री का हो, चाहे स्टूडेंट सेमेस्टर फाइव का हो, इसके अलावा किसी भी और सेमेस्टर का है, इनका एग्जाम जो है ना, इनका एग्जाम जो है वो कब से स्टार्ट है सर? फोर्टीन दिसंबर, फोर्टीन दिसंबर। और सर आज की डेट क्या है सर? फोर्टीन नवंबर। इस वीडियो में मेरा बिल्कुल भी ऐसा पर्पस नहीं है कि आपको भाई मैं डरा रहा हूँ, जस्ट मैं आपको रिमाइंड करा रहा हूँ कि सिर्फ और सिर्फ आपके पास गिनती के तीस दिन बचे हैं, थर्टी डेज, थर्टी डेज। अब तीस दिनों के अंदर मान लेते हैं इसमें भी आपके अभी दो से तीन दिन तक, यानी अप्रॉक्स मान के चलो अठारह तारीख तक फेस्टिवल, उसके बाद सारे फेस्टिवल चले जाएंगे, तो अठारह तारीख तक एटीन, यानी आपके पास अल्टीमेटली अगर देखा जाए तो तीस एक्चुअल डेज हैं, बट हम इसको इस्तेमाल नहीं करेंगे जैसा मेरा मानना है, तो मैं इसको डेज को मान लेता हूं ट्वेंटी फाइव डेज, ठीक है। कितने दिन हो गए? ट्वेंटी फाइव डेज। मैं उन सभी बच्चों से एक चीज आप अपने आप से पूछिएगा, क्या पूछना है सर? जब आपने सेमेस्टर टू का एग्जाम दिया और जब आपने सेमेस्टर फोर का एग्जाम दिया, तो सेमेस्टर टू में और सेमेस्टर फोर में जो भी बच्चे थे, एक बार जरूर उस टाइम को, उस वक्त को रिवाइज करिए, अपने आईज को क्लोज करिए और उस मोमेंट को एक बार रिमाइंड करिए कि सर क्या-क्या सोचा था और क्या-क्या प्रॉमिस था। वो सारे के सारे जो आपने सेमेस्टर टू में प्रॉमिस किए थे खुद से, और जिन बच्चों ने सेमेस्टर फाइव में प्रॉमिस किए थे खुद से कि नेक्स्ट टाइम पे हम स्टार्टिंग से पढ़ेंगे, नेक्स्ट टाइम पे स्टार्टिंग से नोट्स बनाएंगे, नेक्स्ट टाइम पे हम सारी चीजें स्टार्टिंग से लेके चलेंगे, नेक्स्ट टाइम से पेपर बहुत अच्छा करके जाएंगे। सेमेस्टर टू वालों ने यही प्रॉमिस सेम कॉर्पोरेट अकाउंट में किया होगा, सेमेस्टर फोर वालों ने कॉस्टिंग एफएम में किया होगा। तो हर बच्चों ने जब पेपर खराब गया होगा तो अपने आप में एक आपने प्रण लिया होगा, एक प्लेज किया होगा कि हम इतने दिन में अपना सिलेबस खत्म करेंगे।
बट हर बच्चे की बात नहीं कर रहा, मैक्सिमम ऑफ स्टूडेंट, मैक्सिमम की मैं बात कर रहा हूँ, maximum of student Delhi university के या अदर यूनिवर्सिटी के स्टिल वेटिंग कि फिर से वो टाइम आए और फिर से एक बार कसम खाएँ कि नेक्स्ट टाइम पे अच्छा करेंगे। स्टिल अभी भी वो वेटिंग कर रहे हैं। तो मैं कह दूँ ये टाइम आपके जीवन में हर बार आएगा और आप इस तरीके से अगर करते रहे तो इस सिचुएशन में आपकी तरक्की तो नहीं होगी। चाहे बच्चा कुछ भी एक्स्ट्रा करिकुलम कर रहा हो, सिर्फ 25 से 30 दिन ही तो है, ये तो दे दीजिए आप bcom को। आपके 12 साल की मेहनत मैं बता रहा हूँ, 12 साल की मेहनत। आप फर्स्ट क्लास के अंदर स्टार्टिंग में बहुत कठिन से स्कूल में बैठना सीखा, थर्ड हुआ, फोर्थ हुआ, फिफ्थ हुआ, फिर सिक्स, सेवन, पूरे 12 साल आपने मेहनत किए हैं। और इन 12 साल के अंदर चाहे गर्मी हो, चाहे आपकी सर्दी हो, चाहे आपका रेनी हो, चाहे आपका कोई भी सीजन था, सुबह 7 बजे, इनफैक्ट 6 बजे बच्चे उठ के आप स्कूल गए हो। और स्कूल जाने के बाद स्कूल का होमवर्क, स्कूल का आपने क्लास वर्क, सारी चीजें करने के बाद इतनी पिटाई लगी, इतनी बार आपको प्रॉब्लम हुआ, बीमार थे तब भी आपने एग्जाम दिए और पूरे पूरे टाइम लगाया, 12 साल मेहनत की। और उस 12 साल की मेहनत को जस्ट आप 2 से 3 साल में जीरो कर दोगे। आपने जीरो से लेके अपने आप को 90 तक तो पहुँचा दिया, लेकिन 90 से जब 100 तक पहुँचाने की बारी आई तो उस टाइम आपने हार मान ली और अगेन आपने उस पार्ट को, अपने लाइफ को जीरो कर दिया। तो मेरा जस्ट आप सभी से यही कहना है, मैं सब्जेक्ट्स का डिटेल डिस्कशन नहीं करने आया हूँ, बस मैं एक अवेयर करने आया हूँ कि जो भी बच्चा अभी तक नहीं पढ़ा है प्लीज आप एक बार पढ़ लें। बहुत सारे आपके ऐसे दोस्त मिलेंगे, बहुत सारे आपके जानने वाले मिलेंगे, अरे bcom के अंदर तो 10 दिन पहले पढ़ लियो सब हो जाता है, बस एक बार ये वाली बुक पढ़ लियो, बस पेपर में वही सेम क्वेश्चन रिपीट आते हैं। आई एग्री, आते होंगे, लेकिन क्या आपने नॉलेज लिया है? सर जो नॉलेज है वो आपको लेना पड़ेगा, तभी तो आप आगे जाके सेम प्रोफाइल में, सेम फील्ड में आप अपॉर्चुनिटी अपने लिए, करियर अपॉर्चुनिटी ढूंढ पाओगे। मैंने अकाउंट्स पढ़ी नहीं और मैं चला अकाउंटेंट की नौकरी ढूँढने। मैंने टैक्स पढ़ा नहीं और मैं चला टैक्स एडवाइजरी बनने। हमारी जो इच्छा है ना, कि हमारी सैलरी लाख रुपए महीना होना चाहिए, तो वो जो आपका डिजायर है कि लाख रुपए महीना होना चाहिए, उस डिजायर के लिए आप कितना एफर्ट लगा रहे हो। अगर एक्चुअल में आप उतनी मेहनत करोगे तो आप डिजर्व करते हो, आपको एक लाख के आपको डेढ़ लाख रुपए महीने भी आपकी तनख्वाह सैलरी मिल सकती है, वेदर प्राइवेट हो सरकारी, आप डिजर्व करते हो। लेकिन उसके लिए आपने दस साल बारह साल तो मेहनत करी है उस चीज के लिए, लेकिन जस्ट तीन साल में आप अपने आप को बैकआउट मार जाते हो। उसके पीछे रीजंस हैं। सबसे मेन रीजन, आप अपने साथ एक ये बॉम्ब है एक तरीके से, जो कहते हैं ना टाइम बॉम्ब है, सेम ऐसे एक जहर है जो अपने साथ लेके घूम रहे हो। दूसरा, आप ऐसे संगति में भी पड़ चुके हो जिसके अंदर हो सकता है जो आपको उकसाया जा रहा हो, यार छोड़ ना कल पढ़ लियो, अभी तो है ना बीस दिन पढ़ लेगा, अबे इतना पढ़ के क्या करेगा, कहाँ जाएगा। सब चीज से अपने आप को थोड़ा सा सेपरेट कर लो। अभी अभी आपका एक ही दोस्त होना चाहिए, वो है बुक। एक ही दोस्त होना चाहिए, वो है क्लासेस। एक ही दोस्त होना चाहिए, वो है स्टडी। और कोई आपका फ्रेंड नहीं है। अब फ्रेंड या दोस्त फॉरएवर लाइफ में नहीं रहेंगे, लेकिन जो आप अभी सीखोगे ना, यकीन मानना जब आगे बढ़ोगे, आप सीनियर बनोगे, एक ना एक दिन कोई आपसे जूनियर पूछेगा तो आप बहुत ही कॉन्फिडेंशियली कह पाओगे कि यार ये हमने अपने टाइम पे पढ़ा था, ये बिल्कुल सिंपल कॉन्सेप्ट है, ये कर सकता है। काफी बच्चों को तो मैं ये जानता हूँ उनको सब्जेक्ट्स नहीं पता, सिलेबस तो बहुत दूर की बात है सर, सब्जेक्ट नहीं पता, सब्जेक्ट के अंदर इंडेक्स तो बहुत दूर की बात है। आप अभी उठा के देख लीजिए। तो मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि देखो, कहते हैं ना कि यंगेस्ट के ऊपर पूरा का पूरा हमारा इंडिया हो या कोई भी कंट्री हो डिपेंडेंट है, और ये सच है। लेकिन तब ये सच हो पाएगा जब आप अपने आने वाले जनरेशन को कोई सीख देके जाओगे। पुराना ट्रेंड चला आ रहा है कि यार दस दिन पढ़ के पास हो जाइए, हो जाएगा, उस परंपरा को तोड़ दीजिए, नहीं तो आप फंस जाएँगे। कितने परसेंट ऐसे व्यक्ति हैं जो कि सक्सेस होते हैं? मैं सौ में से मैं बोलूँ ना तो सिर्फ फाइव परसेंट ऐसे पर्सन है जो कि सक्सेस हो पाते हैं, अपने गोल को अचीव कर पाते हैं। रीजन ये है, बाकी नाइन्टी फाइव वही पिछली बातें सुनते आते हैं। जैसे टेंथ में बहुत अच्छा कर ले, बहुत पढ़, दिन रात पढ़ते रहो, कुछ हो जाएगा। ट्वेल्थ में अंदर अंदर बहुत पढ़ ले, ट्वेल्थ बोर्ड है, ऐसा कर ले वैसा कर ले, कुछ हो जाएगा। इन दोनों चीजों को आपने सुन के एक सीख तो ली होगी कि भाई जो बोलते हैं ये चीजें नहीं है, लेकिन इस चीज को आप सुन लो, कोई ये नहीं बोलेगा ग्रेजुएशन में मन लगा के पढ़, क्योंकि बुरी आदतें जो होती है ना <clears throat> वो हावी होता है हमेशा। कोई नहीं कहेगा भाई ग्रेजुएशन में मन लगा के पढ़ियो, इसके ऊपर तेरा करियर डिसाइडेड है। मेरे पास बहुत सारे बच्चे जॉब या बहुत सारी चीजों के लिए आते हैं तो बोलते हैं अब क्या करें। तो मेरा सिंपल सा कहना है कि आपको अवेयर होना पड़ेगा। आप ये मत देखिए कि वो थियोरेटिकल सब्जेक्ट है या प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, आपने ये देखना है कि ये तीन साल में आप इतनी सारी चीजें सीखने वाले हो। आप तीन सालों में घर से बाहर निकलना सीख जाते हो, आप तीन सालों में चीजों को मैनेज करना सीख जाते हो, आप तीन सालों में अपने लाइफ को थोड़ा जीना सीख जाते हो। लेकिन बस एक चीज छोड़ देते हो इन तीन सालों के अंदर, वो है स्टडी को। आप सब चीजों को साथ में लेके चलिए, आप घूमिए फिरिए, आपका जो एक्टिविटी मन करता है करिए, लेकिन स्टडी को साथ लेके चलिए। बस तीन साल ही तो पढ़ना है आपने। ये तीन साल जो आप मेहनत कर लोगे आपके लिए बहुत अच्छा समय आगे होने वाला है। जो ये तीन साल मेहनत नहीं करेगा उसका समय आगे तीस साल तक बड़ा दुख भरा होने वाला है। तीस क्या चालीस साल भी उसका दुख भरा होगा। मैं तो सिंपल कहना चाहूँगा। तो जो बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं और स्पेशली थ्योरेटिकल सब्जेक्ट में, हम <clears throat> कहीं ना कहीं देखा जाए ना तो इस इंटरनेट की दुनिया में हम हैंडीकैप हो चुके हैं। और कहते हैं ना जिसे अपाहिज, वो हो चुके हैं। हमने अपने ब्रेन को चलाना भूल गए हैं। हमारा दिमाग इतना शक्तिशाली है, हमारा अगर हम चाहें तो दुनिया का ऐसा कोई काम नहीं बना जो हम नहीं कर सकते। थ्योरेटिकल सब्जेक्ट के अंदर बच्चों को देखा कुछ समझ में नहीं आया, इंटरनेट कर लो, गूगल कर लो, चैट जीपीटी कर लो, यूट्यूब कर लो। पहले ऐसा नहीं था। आपके फादर होंगे, मदर होंगे, उस टाइम पे इंटरनेट का कोई दौर नहीं था, लेकिन वो उन्होंने पढ़ा और पढ़ के पास भी हुए। आपने एक बात सुना होगा कि पहले की पढ़ाई में और अभी के पढ़ाई में जमीन आसमान का फर्क है। पहले आप अपने सीनियर, अपने जो भी दादा दादी हैं या मम्मी पापा हैं, उनसे एक बार कैलकुलेशन देखिएगा, वो यूँ बता देंगे कैलकुलेशन। और उन्होंने कुछ एक बेसिक सवाल पूछ लिया आपसे, आप नहीं बता पाओगे कई बार। तो बस मेरा यही कहना है आपसे, आप सभी से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि प्लीज आप पढ़ने लगिए, नहीं तो ये दिन वापस नहीं आएगा, ये समय आपका लौट कर नहीं आएगा।
ओनली थर्टी डेज है। अपने आप से एक प्रॉमिस करिए कि सर आज से थर्टी डेज तक हम सिर्फ और सिर्फ पढ़ने वाले हैं। अपने लिए नहीं, अपने मदर फादर के लिए, अपने मम्मी पापा के लिए, अपने करियर के लिए पढ़िए आप। उनकी बहुत सारी एक्सपेक्टेशन है। आपके फादर मदर सोच रहे होंगे कि अब बच्चे के एक साल बचा है, दो साल बचा है ग्रेजुएशन। सेमेस्टर जो पाँच में बच्चे हैं ना, उनके लिए एक बहुत बड़ा कुआँ इंतजार कर रहा है। जैसे ही आप सेमेस्टर सिक्स दोगे, फिर आपको इधर कुआँ और इधर खाई वाली कहानी आ जाएगी, इधर जाएँ या इधर जाएँ, अब तो ग्रेजुएट हो गए, एजुकेशन तो खत्म, अब क्या करें। तो अगर आपका बेसिक फंडामेंटल स्ट्रांग होगा तो आपका रास्ता बनेगा, अगर फंडामेंटल स्ट्रांग नहीं है फिर कुछ नहीं बनेगा। इस बात को ध्यान रखिएगा। तो आज जैसा कि स्पेशली गर्ल्स को मैं कहना चाहूंगा कि आपके पास ना एक, कहते हैं ना कि वुमेन एक नारी शक्ति की बात करते हैं, सशक्तिकरण की बात करते हैं, तो मैं सिंपल सी बात कहूं, आपके पास अपने आप को प्रूव करने के लिए ओनली एंड ओनली एक चीज बचती है, वो है एजुकेशन। सिर्फ एजुकेशन। आप एजुकेशन के फॉर्म में बड़े से बड़े चीजों को बदल सकते हो। अगर आपने अच्छे से स्टडी भी नहीं किया, यहाँ पे सोचा जस्ट एक पास होने के लिए पढ़ रहे हैं, तो फिर आपकी लाइफ में कठिनाइयां कभी खत्म नहीं होगी। सो प्रूव, अपने आप को प्रूव करिए, इवन दो बोथ, चाहे लड़का हो लड़की है, प्रूव करिए अपने आप को। और कभी भी ऐसा टाइम ना आए कि आपको, जैसे होता है ना कई बार हम कुछ गलत करते हैं ना, तो हम बच के निकलने की कोशिश करते हैं, यार ठीक है यार निकल जाए, आगे आगे देख निकल निकल। ऐसे ही सब्जेक्ट्स होता है, अगर हमें वो सब्जेक्ट नहीं पढ़ा है ना तो हम सोचते हैं यार ये पेपर निकल जाए बस। तो सामना करिए, और सामना करिए पढ़ के। कोई पेपर नहीं बना जो कि आप पास नहीं कर सकते। ईच एंड एवरी एग्जाम आप पास कर सकते हैं, बशर्ते आपकी तैयारी उस लेवल की होनी चाहिए। तो होपफुली आप समझेंगे थर्टी डेज का। अब बहुत सारे गर्ल्स का एक कहना था कि सर भैया दूज है या कोई आप ऑफर वगैरह लिया हो, तो आज गर्ल्स के लिए स्पेशली जो बैच है, सारे बैच तो रनिंग में है ही है, कोई जैसे कि जो भी बैच था वो पहले हमने बता दिया है। दो बैच रिसेंटली, एक एग्जाम ओरिएंटेड बैच चल रहा था, जो बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं उनके जो जैसे पढ़ रहे हैं वैसे पढ़ते रहिए। एग्जाम ओरिएंटेड बैच था और एग्जाम ओरिएंटेड बैच के अंदर ऑलरेडी बच्चे ऑलमोस्ट फुल हो चुके हैं। फास्ट ट्रैक बैच रीओपन करवा देते हैं, तो अभी दो बैच ओपन रहेगा, एग्जाम ओरिएंटेड बंद हो जाएगा, फास्ट ट्रैक रीओपन हो जाएगा। और गर्ल्स के लिए स्पेशली वैसे हमने कोर्स का प्राइस अभी दिवाली तक एक दो दिन तक 299 का करा है, गर्ल्स को 249 का अभी प्रोवाइड होगा। ये सिर्फ गर्ल्स के लिए ऑफर है, बॉयज स्टिल अभी 299 का ले सकते हैं। सर बॉयज और गर्ल्स में डिफरेंस क्यों? सर प्राइस की मैं बात करूँ ना तो कई बार मुझे भी ऐसा फील होता है यार कहीं मैं ज़्यादा, बहुत ज़्यादा कुछ ऐसा तो नहीं कर रहा कि <clears throat> एजुकेशन के ऊपर क्वेश्चनिंग की जाए। फ्री तो everything is available on YouTube. मेरा पर्पस एक यही है कि आप जो है एक सिस्टमेटिक तरीके से पढ़े, सिर्फ उसके लिए पे करें, लाइव क्लास, डाउट क्लास उसके लिए पे करें। तो अगर आप एक महीना मत देखिए, आप बहुत सारी चीजें कवर करने वाले हैं, कितने क्वेश्चंस करने वाले हैं, वो टाइम देखिए। तो बस मैं वही कहना चाहूँगा, प्राइस को मैं बाइफिकेट नहीं कर सकता कि सस्ता या महँगा, क्योंकि डिपेंड ऑन कि किसके पॉकेट में कितने पैसे हैं। शायद कुछ ऐसे भी बच्चे होंगे जो कि 300 रुपए का एक दिन के अंदर, एक दिन इवन तो क्या दिन का उनका पॉकेट मनी 400-500 रुपए है। और कुछ ऐसे भी बच्चे होंगे जिनका महीने का पॉकेट मनी 400-500 रुपए। तो मैं उसको जस्टिफाई नहीं कर सकता अभी ये ऑफर्स फिलहाल। और जो 249 का है स्पेशली गर्ल्स के लिए है और ये भैया दूज के मौके पे है। तो मैं आप सभी को विश भी करना चाहूँगा कि फेस्टिव को भी सेलिब्रेट करिए, लेकिन आप पढ़िए भी। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। सेमेस्टर 1 वाले बच्चों के लिए भी है ये। सेमेस्टर 1 वाले काफ़ी बच्चे कह रहे हैं सर हमारे लिए कैसे स्टडी करें, तो नेक्स्ट वीडियो जो मैं लेके आऊँगा उसमें किस तरीके से अपने 30 दिन में अपने सब्जेक्ट्स को मैनेज करें उसके ऊपर लेके आऊँ। तो होपफुली आप समझेंगे इस बात को। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। अपने आप से भी प्रॉमिस करिएगा।